जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2023 में mokshada ekadashi kab hai. साल 2023 में मोक्षदा एकादशी 22 दिसंबर को है या 23 दिसंबर को है, इसकी दिनांक व तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, पारण का समय बताएंगे, साथ ही साथ मोक्षदा एकादशी के दिन किए जाने वाले महा उपाय के बारे में भी हम जानकारी देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। सनातन धर्म में एकादशी तिथि का बड़ा अधिक महत्व माना जाता है। साल के प्रत्येक महीने में दो बार एकादशी का व्रत रखा जाता है, एक कृष्ण पक्ष की तो दूसरा शुक्ल पक्ष में। लेकिन हर एकादशी का महत्व अलग होता है। एकादशी तिथि को पूरी तरह भगवान विष्णु को समर्पित माना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूरी श्रद्धा भाव से पूजा की जाती है और भोग अर्पित किया जाता है। इन्हीं एकादशी तिथियों में एक है मोक्षदा एकादशी। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार मोक्ष प्राप्ति के लिए मोक्षदा एकादशी का विशेष महत्व माना जाता है। वहीं इस एकादशी को मोह का नाश करने वाला एकादशी भी माना जाता है। मोक्षदा एकादशी के दिन पूरे श्रद्धा भाव से श्री हरि की आराधना की जाती है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में इसी दिन गीता का ज्ञान दिया था। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन कुछ खास उपाय करने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसती है। चलिए जानते हैं साल 2023 में मोक्षदा एकादशी का व्रत किस दिन रखा जाएगा। आपको बता दें कि मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को मोक्षदा एकादशी कहा जाता है। साल 2023 में मोक्षदा एकादशी का व्रत 22 और 23 दिसंबर दो दिन रखा जाएगा। 22 दिसंबर को गृहस्थ जन व्रत रखेंगे और 23 दिसंबर को वैष्णव जन व्रत रखेंगे। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखकर भगवान विष्णु की विधि विधान के साथ पूजा करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है, साथ ही जीवन में हर तरह के कष्ट समाप्त हो जाते हैं। जो लोग 22 दिसंबर को व्रत रखेंगे वह 23 दिसंबर को सुबह सात बजकर उनचास मिनट पर व्रत का पारण करेंगे। वहीं जो लोग 23 दिसंबर को व्रत रखेंगे वो अगले दिन यानी कि 24 दिसंबर को सुबह छह बजकर उनचास मिनट तक पारण कर लेंगे। बात करें पूजा की विधि की तो एकादशी के एक दिन पहले ही तामसिक भोजन बंद कर देना है। एकादशी की सुबह स्नान करके सूर्यदेव की उपासना कर व्रत का संकल्प लेना है। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें, ब्रह्मचर्य रखें।
वहीं पीले वस्त्र पहनकर भगवान विष्णु के सामने पीला पुष्प, पीला फूल, धूप, दीप आदि से पूजन करें। फिर विष्णु भगवान के सामने ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हुए माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। इसके बाद भोग लगाएं। इस बात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का भोग लगाना है। भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल करें। ध्यान रखें कि तुलसी आपको एक दिन पहले ही तोड़कर रख लेना है। मान्यता है कि बिना तुलसी के भगवान विष्णु भोग ग्रहण नहीं करते। तत्पश्चात आरती के साथ पूजा संपन्न करें। बात करें इस दिन किए जाने वाले उपाय के बारे में। मोक्षदा एकादशी साल की आखिरी एकादशी है। इस दिन किए गए खास उपायों से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और सुख समृद्धि और खुशहाली का वरदान देती है। मोक्षदा एकादशी के दिन पीपल के पत्ते की माला शनि देव को अर्पित करें। मान्यता है कि इससे जीवन की सभी बाधाएं दूर होती है और शनि के अशुभ प्रकोप से मुक्ति मिलती है। एकादशी के दिन तुलसी की माला से भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें। इसके साथ ही गरीब और जरूरतमंदों को अपनी क्षमता के अनुसार अन्न और धन का दान करें। मान्यता है कि ऐसा करने से धन से जुड़ी सभी समस्याएं दूर हो जाती है। इसके अलावा मोक्षदा एकादशी के दिन संध्या काल में तुलसी के पौधे के पास दीपक प्रज्वलित करें और तुलसी के पौधों की 21 बार परिक्रमा करें। मान्यता है कि इससे भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और साधक अपनी कृपा बना और साधक पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। तो दोस्तों, ये मैंने साल 2023 के मोक्षदा एकादशी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी दी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.